काजल रागवानी भोजपूरी की नंबर वन एक्ट्रेसेस में से एक है आज उनके पास जो भी कुछ कमाया हुआ है चाहे रुपया, दौलत, सहरत, सभी कुछ हो वो भोजपूरी की बदौलत है न की गुजराती फिल्मों और गुजराती टीवी सीरियलों की बदौलत वैसे वहां भी काजल रागवानी ने अपनी किस्मत आजबानी चाही लेकिन उन्हें वो कामयावी नहीं मिले जो उन्हें भोजपूरी में मिली खैर ये बाते हम आपसे क्यों कर रहे हैं आगे हमारा वीडियो आप पूरा देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा वैसे तो काजल रागवानी गुजरात की है और पूने में पली बड़ी है उनकी पूरी फैमली पूना में रहती है इसलिए शायद काजल रागवानी की मराठी भी बहुत अच्छी है खेर आगे हम बात करते है इन दिनों काजल रागवानी की फिल्म पूली नंबर वन की शूटिंग चल रही है और हर फिल्म की तरह काजल रागवानी के साथ उनकी मम्मी इस फिल्मी सेट पर भी मौजूद है आपको बता दे कि इसी फिल्मी सेट से काजल रागवानी एक दिन लाइव होती है और उन्होंने अपने सारे दर्शुकों को धन्यवाद किया लाइव चैट में काजल रागवानी सभी का धन्यवाद करती है अपने फ्रेंड्स अपने वीवल्स सभी का साथ ही काजल रागवानी अपनी अचीवमेंट भी गिनाने लगती है तब ही उनका मैकप मैन इसी में कहता है कि काजल रागवानी शादी भी बिहार में करेंगी तब ही उनकी मम्मी जढ़ से बोल पड़ती है कि काजल रागवानी बिहारी लड़के से शादी कभी नहीं करे तब ही जढ़ से माहोल को सम्हालते हुए काजल रागवानी कुछ बातों को घुमा देती है लेकिन मम्मी के इस reaction से ये साफ जाहिर हो जाता है कि काजल रागवानी के शाधी वो बिहार में कत्ताई या फिर बिहारी लड़के से कत्ताई करना नहीं चाहती और वैसे अगर मम्मी ये नहीं चाहती हैं तो बेटी का चाहना तो नामुम्गिन सा लगता है क्योंकि काजल रागवानी अपनी मम्मी को बहुत बड़ी priority अपनी लाइफ में देती है अपने हर एक बिसीजन में अपनी मम्मी को साथ लिये हैं तो अब आप यह समझ चुके होंगे कि काजल रागवानी शादी कभी भी किसी बिहारी लड़के से नहीं करेंगी क्योंकि उनकी मम्मी को बिलकुल मंजूर नहीं है कि काजल रागवा ने किसी विहारी लड़के से शादी करे भोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं